प्रश्न बारह, एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह मीटर है, इसकी प्रत्येक बराबर भुजा की लंबाई ज्ञात करें, जबकि तीसरी भुजा की लंबाई दो पूर्णांक तीन बटा बारह मीटर है। तो लिखेंगे माना कि माना कि समद्विबाहु त्रिभुज माना कि समद्विबाहु त्रिभुज का प्रत्येक बराबर भुजा का प्रत्येक बराबर भुजा बराबर एक्स मीटर एक्स मीटर। ठीक है, तो हम क्या मान लेंगे कि समद्विबाहु त्रिभुज का जो प्रत्येक बराबर भुजा है वो एक्स मीटर का है। तो समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है, दो भुजा बराबर होता है। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होता है, तो दोनों बराबर भुजा क्या है, एक्स मीटर हम मान लिए हैं। दोनों बराबर भुजा कितना मीटर का है, एक्स मीटर, ये हम मान लिए हैं। यही पूछ रहा है कि प्रत्येक बराबर भुजा की लंबाई ज्ञात करें, तो उसको हम एक्स मान लेंगे। अब लिखेंगे अतः प्रश्न से प्रश्न से क्या कह रहा है, समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप। तो परिमाप दिया हुआ है किसका, समद्विबाहु त्रिभुज का। तो परिमाप दिया हुआ है कितना, बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह, बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह मीटर। तो ये दिया हुआ है परिमाप बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह मीटर। तो समद्विबाहु त्रिभुज, तो त्रिभुज का परिमाप कैसे ज्ञात करते हैं, तीनों भुजा को जोड़ करके। परिमाप त्रिभुज का हम कैसे ज्ञात कर लेते हैं, तीनों भुजा को जोड़ देते हैं तो इसका परिमाप ज्ञात हो जाता है त्रिभुज का। तो देखिए, तो दोनों बराबर भुजा है एक्स, यानी एक्स जोड़ एक्स जोड़ तीसरी भुजा कितना दिया हुआ है, तो तीसरी भुजा की लंबाई है दो पूर्णांक दो पूर्णांक तीन बटा बारह, दो पूर्णांक तीन बटा बारह मीटर। ठीक है, और बराबर लिख देंगे बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह। तो तीसरी भुजा की लंबाई दिया हुआ है, समद्विबाहु त्रिभुज का तीसरी भुजा की लंबाई कितना है, दो पूर्णांक तीन बटा बारह मीटर, और प्रत्येक बराबर भुजा को हम एक्स मीटर माने हैं। तो देखिए दोनों भुजा बराबर होता है, समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा बराबर होता है, तो एक्स माने हैं दोनों बराबर भुजा को, तो एक्स जोड़ एक्स जोड़ तीसरी भुजा है दो पूर्णांक तीन बटा बारह, तो तीनों भुजा को जोड़ देंगे तो परिमाप ज्ञात हो जाएगा। तो परिमाप की जगह पे ये तीनों भुजा को जोड़ दिए हैं और परिमाप दिया हुआ है बारह पूर्णांक पाँच बटा बारह, तो इसको लिख देंगे। ठीक है, इस तरह से। अब पूर्णांक तोड़ लेते हैं, तो x जोड़ x क्या हो जाएगा, दो एक्स जोड़, देखिए x जोड़ x दो एक्स हो गया, बारह दूना चौबीस, चौबीस तीन सत्ताईस, सत्ताईस बटा बारह बराबर बारह गुना बारह एक सौ चौवालीस और पाँच एक सौ उनचास, यानी एक सौ उनचास बटा बारह हो जाएगा पूर्णांक तोड़ने पे। ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। तो दो एक्स बराबर हो जाएगा, अब देखिए ये कट रहा है, ये कट रहा है, तीन से कट रहा है, तीन चौक बारह, तीन नंबर सत्ताईस। ठीक है, तो इसको काट लेते हैं, तीन चौक बारह, तीन नंबर सत्ताईस, तो दो एक्स बराबर हम लिख लेंगे एक सौ उनचास बटा बारह माइनस नौ बटा चार। ये दोनों कट रहा था तो हम काट लिए हैं, तीन तीन से दोनों कट रहा है, तीन चौक बारह, तीन नंबर सत्ताईस, तो नौ बटा चार हो गया यहाँ पे। तो नौ बटा चार प्लस में है बराबर के बायां तरफ, तो नौ बटा चार को हम बराबर के दायां तरफ भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, इस तरह लिख लेंगे। तो हो जाएगा दो एक्स बराबर, अब यहाँ पे बारह लघुत्तम लेंगे, बारह चार का लघुत्तम कितना होगा बारह, तो यहाँ पे एक सौ उनचास लिखा जाएगा माइनस, अब देखिए चार तिया बारह होता है तो नौ तिया सत्ताईस यहाँ पे लिख लेंगे, चार तिया बारह तो नौ तिया सत्ताईस लिख लेंगे यहाँ पे। तो दो एक्स बराबर एक सौ उनचास में से सत्ताईस घटा देते हैं तो नौ में से सात गया दो, नौ में से सात गया दो, चार में से दो गया दो, एक, यानी एक सौ बाईस, एक सौ बाईस बटा बारह, इस तरह लिख लेंगे। ठीक है, नौ में से सात गया दो, चार में से दो गया दो, एक, तो दो एक्स बराबर कितना आ गया एक सौ बाईस बटा बारह, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा तो लिखेंगे अतः x बराबर x बराबर एक सौ बाईस बटा बारह गुना दो, एक सौ बाईस बटा बारह गुना दो, ठीक है, एक सौ बाईस बटा बारह गुना दो। अब यहाँ पे देखिए दो से इसको काट लेंगे, दो छक बारह, दो गुना एक दो, यानी इकसठ बार में काट लेंगे दो से, एक सौ बाईस को इकसठ बार में कट जाएगा, इकसठ दूना एक सौ बाईस, ठीक है। तो दो से इसको काट लिए हैं, कितना आ गया इकसठ बटा बारह, इकसठ बटा बारह। अब अब यहाँ पे इकसठ को बारह से भाग दे देते हैं, तो बारह पच्चीस साठ, साठ एक इकसठ, तो एक हो जाएगा शेषफल, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे और बारह को नीचे लिख लेंगे, यानी पाँच पूर्णांक एक बटा बारह। एक्स बराबर कितना आ गया पाँच पूर्णांक एक बटा बारह। तो क्या पूछ रहा था, समद्विबाहु त्रिभुज का प्रत्येक बराबर भुजा, तो आ चुका है पाँच पूर्णांक एक बटा बारह, ठीक है। तो हम लिख लेंगे अतः, अतः प्रत्येक बराबर भुजा, प्रत्येक बराबर भुजा बराबर कितना आ गया पाँच पूर्णांक एक बटा बारह मीटर, पाँच पूर्णांक एक बटा बारह मीटर, ठीक है। तो इसका उत्तर आ चुका है। तो एक्स हम क्या माने थे, समद्विबाहु त्रिभुज का प्रत्येक बराबर भुजा को एक्स माने थे, तो एक्स बराबर आ गया पाँच पूर्णांक एक बटा बारह, यानी समद्विबाहु त्रिभुज का प्रत्येक बराबर भुजा है पाँच पूर्णांक एक बटा बारह मीटर। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।